हाई फेंड्स, वेलकम टू माई चानेल फेंड्स आज में आप लोगों के साथ पेसवारी माटन की रेशीपी सेयर करूंगी अगर मेरी रेशीपी पसंद आया तो प्लीज लाइक कॉमेंट सेयर कीजिए और मेरी चानेल को सबस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक किजिए ताकि मेरी रेसिपी आपको मिल जाए अपलोड होते ही इसके लिए मैंने यहाँ पे हापकेजी माटन को बॉयल करके राखा है बॉयल करने के टाइम इसमें एक बॉड़ी एलाइची और जोरुरत के हिसाब से पानी डालके बॉयल किया है उसके बाद स्टॉक और माटन को अलग करके राखा है एक पैन में डाल दूंगी टू टेबल स्पून रिफाइन डॉयल और टू टेबल स्पून घी डालके मेल्ट कर लूंगी अब इसमें बॉयल किया हुआ माटन डाल दूंगी लेकिन माटन स्टॉक अभी नहीं डालना है माटन को स्टार फ्राइ करना है इसको ढखकन लगा के फ्राइ करना है घी और रिफाइन डॉयल आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम भी कर सकते हो माटन फ्राइ हो गया अब इसमें डाल दूंगी दो तेज़ पत्ता तीन से चार छोटी एलाइची तीन से चार लॉंग हाप इंच दाल चिनी और एक स्टार एनिस डाल के अच्छे से फ्राइ कर लूंगी अब इसमें स्लाइस ओनियन डाल के फ्राइ कर लूंगी एक मीडियम साइज ओनियन को इसी तरह स्लाइस करके काट लिया था ओनियन को मीडियम फ्लेम में फ्राइ करना है अब इसमें डाल दूंगी देट टेबिल स्पून लोसुन चोप्ट और एक टेबिल स्पून आद्दक चोप्ट डालके फ्राई कर लूंगी अब इसमें डाल दूंगी एक टीस्पून जीरा पेस्ट जीरा को पेस्ट करने के टाइम उसमें दो हरी मिर्च और थोड़ा सा काली मिर्च डाल के पेस्ट किया था इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें 2 टेबल स्पून फेटा हुआ दो ही डाल के लो फ्लेम में अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें डाल दूंगी एक टेबल स्पून आल्मॉंड पेस्ट आल्मॉंड को पहले गरम पानी में भीगो के राखा था फिर उसके बाद छील का निकाल के पेस्ट कर लिया है साथ ही डाल दूंगी एक टेबल स्पून काजुनाट पेस्ट अब इसको low flame में अच्छे से mix करना है अब इसमें डाल दूंगी 140 स्पून गरम मसला पाउडर थोड़ा सा जाईफल जाबित्ती पाउडर थोड़ा सा जाईफल और थोड़ा सा जाबित्ती को एक साद राई रोस्ट करके पाउडर बना लिया है थोड़ा सा रोस्टेड श्टार आनिस पाउडर अब इसको अच्छे से mix कर लेंगे अब इसमें स्वाद के अनुसान नमोक और थोड़ा सा सुगर डलके अच्छे से mix कर लेंगे आप चाहे तो सुगर को skip कर सकते हो अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसमें डाल दूंगी माटोन स्टॉप स्टॉप को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको ढखकन लगा के लो फ्लेम में 8-10 मिनिट के लिए पकाना है बीच बीच में ढखकन निकल के स्टर करके फिर से ढखकन लगाना है फ्रेंड्स अगर रेशिपी पसंद आया तो प्लीज लाइक कमेंट सेयर किजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब किजिए माटन बहुत अच्छे से पक गया है अब इसमें डाल दूँगी केसर मिल्क हापकप दूद के साथ थोड़ा सा केसर मिक्स करके राखा था अब इसको लो फ्लेम में अच्छे से मिक्स कर लोंगी अब इसमें टू टेबल स्पून फ्रेश क्रीम डाल के लो फ्लेम में थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे फ्रेश क्रीम डालने के बाद ज्यादा टाइम लेके नहीं पकना है अब इसमें थोड़ा सा फ्राइड आनियन डालके मिक्स कर लूँगी फ्राइड आनियन यानी बेरिस्ता को मैंने पहले से ही बना के रखा था अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसके उपोर और थोड़ा फ्राइड आनियन डालके ग्यास का फ्लेम को बंद कर दूंगी और इसको ढखकन लगा के 5-6 मिनिट के लिए स्टेंडिंग टाइम में राख दूंगी अब इसको डिस आउट कर लूंगी ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी होता है आप इसको एक बार जोरू ट्राइ करे अब इसको गर्मा गर्म सर्फ करना है अपने मोन पसंदिता इसके साथ ठैंक्स पर वाचिंग